Hello friends, welcome to Samadhan education. आज हम लोग बात करेंगे UPSSSC पुरानी भर्तियों के रिजल्ट को लेकर बात करेंगे। आगे बात करेंगे UPSSSC भर्तियों से काफ़ी संख्या में Student बाहर हो जाएंगे, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़ रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो बात कर लेते हैं UPSSSC भर्तियों को लेकर बात करेंगे। एक बार पंजीकरण वन टाइम रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, तो ओटीआर पोर्टल में कई कमियां हैं, इसको लेकर Student कमेंट भी कर रहे हैं। इन सब कमियों की वजह से काफ़ी संख्या में Student रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं। तो इसमें काफ़ी कमियां हैं, इसमें मूलभूत विवरण में संशोधन का मौका नहीं दिया जाएगा। Student अपना नाम, अपने माता-पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, मूल निवास, जाति और आधार कार्ड के अंतिम छह अंक, इन सभी में संशोधन नहीं कर पाएगा। इसलिए Student ये सब बहुत ध्यान से फिल करे। काफ़ी संख्या में तो काफ़ी संख्या में Student को आवेदन करने में प्रॉब्लम हो रही है और काफ़ी संख्या में Student रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहा है। तो इन सब प्रॉब्लम की वजह से Student रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन ओटीआर में काफ़ी Student का आधार कार्ड ऑलरेडी यूज बता रहा है और कुछ Student का आधार कार्ड इनवैलिड बता रहा है। तो काफ़ी संख्या में Student रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं। जैसे आपको मालूम है, यदि आप पीटी देना है तो पीटी देने के लिए ओटीआर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। UPSSSC की भर्तियों के लिए पीटी देना पड़ेगा, तो पहले आपको ओटीआर फिर पीटी, इसके बाद UPSSSC की सभी भर्तियों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। यदि आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन ही नहीं करेंगे तो आप UPSSSC की भर्तियों की परीक्षाएं नहीं दे पाएंगे। तो जाहिर सी बात है, यदि आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे तो आप UPSSSC की किसी भी भर्ती की परीक्षाएं नहीं दे पाएंगे, तो किसी भर्ती की परीक्षा नहीं दे पाएंगे। इसलिए काफ़ी संख्या में Student UPSSSC की भर्तियों से बाहर हो सकते हैं। तो यदि ओटीआर वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो काफ़ी संख्या में Student बाहर हो सकते हैं। जो Student रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं वो Student कोर्ट जा सकते हैं और ये मैटर फंस सकता है। आगे बात कर लेते हैं, जानकारी मिली है UPSSSC में पुरानी भर्तियों को लेकर एनपीटी को लेकर मीटिंग होने वाली है। इस मीटिंग के बाद आयोग नोटिस जारी कर सकता है। इस मीटिंग में पुरानी भर्तियों के रिजल्ट पर चर्चा होगी, तो आप सभी Student को इस सप्ताह या अगले सप्ताह रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।